आज की इस रेसिपी का नाम है harabharakebab. शायद इसलिए क्योंकि ये हरे मटर से बनती है, लेकिन सच मानिए दोस्तों, इसको खाकर आपका मन भी प्रसन्न हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए लिया है मैंने एक प्याज, इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और छील के मैंने धो के इसको बारीक बारीक काट लिया है। एक प्याज काटा है मैंने यहाँ पे, फिर लिए हरी मिर्च, दो से तीन हरी मिर्च लिए मैंने। आप जितना तीखा खाना चाहें उतनी आप हरी मिर्च डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कप बॉयल मटर। इसको अच्छे से हमने बॉईल कर लिया है और ग्राइंड कर लेंगे हम इसको जार में। फिर जितना हमने मटर लिया है उतना ही हम पनीर लेंगे। उसके बाद डालेंगे हरी मिर्च, प्याज जो हमने चॉप किए थे, और दो चम्मच यहाँ पे मैंने बेसन डाला है, ओरिगेनो डाला है और चिली फ्लेक्स डाला है। उसके बाद नमक डाला है और अच्छे से इनको, इसको करना है मिक्स। तो खूब अच्छे से आप इसको मिक्स कर लीजिए, क्योंकि दबा आपको मटर भी अगर आपका नहीं मिक्स हुआ है या पिसा नहीं है अच्छे से, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर उसके बाद आप थोड़ा थोड़ा लेके आप इसको टिक्की की शेप में इस तरह से आप टिक्की बना लीजिए और इन टिक्कियों को आपको सेलो फ्राई करना है। तो कढ़ाई में लीजिए ऑयल, कुछ भी आप रिफाइंड या फिर सरसों का तेल कुछ भी ले सकते हैं, और इनको धीरे धीरे इस तरह से लगाइए और इनको शैलो फ्राई कीजिए। अलट पलट के इनको अच्छे से हमें इन टिक्कियों को सेक लेना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट ये टिक्की बनकर तैयार होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिएगा। दोस्तों बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आपके घर कोई गेस्ट आए इसको ज़रूर बनाए खिलाइएगा। धन्यवाद।